तो दोस्तों, आपने कई बार देखा होगा कि कई लोग जिनके पास सब कुछ है, पैसा है, पूरी एक इनकम फ्लो अच्छी है, सब कुछ अच्छा, ऊपर वाले का सब कुछ दिया हुआ है, फिर भी वो कई बार अपनी हालात को ऐसे बना के रखते हैं जैसे कि वो गरीब हों, या फिर फटे हुए कपड़े पहनते हैं, या फिर कपड़े ऐसे होते हैं जिनकी ग्रेस ख़त्म हो चुकी होती है, चमक नहीं रहती है, देखने में अच्छे नहीं लगते हैं। क्या आपको ऐसे कपड़े पहनने चाहिए? अगर नहीं तो ऐसे कपड़े पहनने से इंसान को क्या परेशानी आनी शुरू हो जाती हैं, क्या दिक्कतें आती हैं, इन्हीं सभी की चर्चा और इन सब से जुड़ी हुई जानकारी आज मैं आपको बताने वाला हूं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं सुभाष शर्मा चंडीगढ़ से लाल किताब के ज्ञान में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आप सभी लोगों को इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे दें जो कि दिवाली से जुड़ी हुई है और दिवाली पर आप सभी लोगों के लिए माँ धनलक्ष्मी पोटली का आयोजन किया जाता है। आप सभी लोगों के घर ये माँ धनलक्ष्मी पोटली बनाई जाती है, पहुँचाई जाती है कि आप अपने घर के लॉकर में स्थापित कर सको और पूरे वर्ष आपके घर में माँ धनलक्ष्मी की कृपा बनी रहे। और किस तरीके से ये रखनी है, क्या है इसका प्रोसेस, ये सारा का सारा आपको बताया जाएगा। आप सभी लोगों के लिए ये धनलक्ष्मी पोटली अभी से बुकिंग ली जा रही है और नवरात्रों के समय में इसको अभिमंत्रित करके आपके घर भेज भी दिया जाएगा। तो आप लोग लेट ना हो, पिछली बार की तरह आप लोगों ने बहुत लेट कई बार ऑर्डर किया, आप लोगों के पास पहुंची, कईयों के पास नहीं पहुंची, कई लोग हाथ मलते रह गए। पर इस बार आप लोगों को पहले इन्फॉर्मेशन दी जा रही है कि बुकिंग करवा लीजिए, आप लोगों के घर टाइम से पहुंचा दी जाए। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि ऊपर वाले ने हमें जो कुछ दिया है वो एंजॉय करने के लिए दिया है, चाहे वो आपकी पारिवारिक ज़िंदगी हो, चाहे वो आपकी पर्सनल लाइफ हो। यानी कि ऊपर वाले ने आपको दिया है खाने के लिए अच्छा और पहनने के लिए अच्छा, पर कई बार क्या होता है, इंसान इन चीज़ों से कॉम्प्रोमाइज़ करता है। कॉम्प्रोमाइज़ कैसे करता है? ऊपर वाले ने सब कुछ दिया फिर भी फटे हुए कपड़े पहनते हैं। ठीक है, आप लोग पहनिए, पर यहाँ पर एक चीज़ को थोड़ा सा आपको डिफ्रेंशिएट करना होगा। क्या आपके पास पैसा नहीं है कि आप अच्छे कपड़े पहन सको? अगर है तो आप क्यों फटे हुए कपड़े पहन रहे हो? और ये सब पहनने से क्या परेशानियाँ होती हैं? देखिए, अगर आप अपना जीवन गरीब की तरह यापन कर रहे हैं, आपके पास सब कुछ होते हुए भी आप गरीबों की तरह रह रहे हो कि आपके पास धन की कमी है, आपके पास कपड़े नहीं है, आपके पास सब सुविधाएं नहीं हैं, तो ऊपर वाला आपकी ज़िंदगी भी वैसी ही बना देता है। और ख़ासकर जब ये फटे हुए इंसान कपड़े पहनता है और कहीं से उधड़े हुए पहनता है या फिर वो कहीं से ख़राब हो चुके हैं ऐसे कपड़े पहनता है, तो ऐसे केस में आप डायरेक्टली अपने शुक्र को ख़राब कर रहे होते हो। शुक्र क्या है? शुक्र आपके जीवन में हर चीज़ की वैभव, सुख, समृद्धि की खुशियों को दर्शाता है और शुक्र ही माँ लक्ष्मी है। अगर मान लीजिए आपने माँ लक्ष्मी को रुष्ट कर दिया तो जीवन में, आपके जीवन में पैसा तो होगा पर उसका कोई आनंद या इंजॉयमेंट नहीं होगी, यानी कि कमाओगे आप और इंजॉय करेगा कोई और। और ऐसा जीवन आप चाहते हो तो अपने जीवन में इन चीज़ों को आपको अपने जीवन में बना के रखना है कि आप फटे हुए कपड़े पहनो तो आपका जीवन भी आगे वैसे ही फटा हुआ रहेगा। अगर आप अच्छे कपड़े पहनोगे, अपने शुक्र को अच्छा बना के रखोगे तो इसका फ़ायदा आपको कहाँ कहाँ मिलेगा? इसका फ़ायदा आपको आपकी मैरिड लाइफ में मिलेगा, इसका फ़ायदा आपके अपने कॉन्फिडेंस में मिलेगा, इसका फ़ायदा आपको माँ लक्ष्मी की कृपा पाने में मिलेगा। इसका फ़ायदा आपको पैसों की इंजॉयमेंट करने में मिलेगा, इसका फ़ायदा आपके जीवन में खुशियों को आने में मिलेगा, आपके जीवन में खुशियाँ आएंगी, आपके परिवार सुख समृद्धि इन सब से भरा पर रहेगा। अगर मान लीजिए आपने ही ऐसी सब ये गलतियाँ करनी शुरू कर दी तो प्रॉब्लम आ जाएगी और प्रॉब्लम आपको लंबे समय तक पहुंचाएगी। कई लोगों के पैसे कोई और खा जाता है, पैसे कैसे खा जाता है? आपने तो मेहनत करके कमाए, आपने कॉम्प्रोमाइज़ कर करके ज़िंदगी हासिल करी, पर एक समय आया कि वो सारी की सारी कमाई एक बार में चली गई। क्यों? क्योंकि आपने वो रिस्पेक्ट और रिगार्ड शुक्र को दी ही नहीं। माना कि आपके कहीं से फटे हुए कपड़े हैं तो वो सिए भी जा सकते हैं, अगर कहीं से ख़राब हो गए हैं कपड़े तो आप किसी को दे भी सकते हो या उनको किसी और काम में इस्तेमाल कर सकते हो। आपके पास जब पैसा है तब भी आप अपना जीवन गरीबों की तरह यापन करते हो तो ऊपर वाला यही कहता है कि मैंने तुझे सब कुछ दिया पर तूने उसकी कदर ना समझी, अब तेरा जीवन भी ऐसा ही होगा। अब तू ऐसा ही जीना चाहता है तो ऐसा ही जी। तो आप ऐसा जीवन कभी ना यापन करो जो कि परेशानियों और सुख समृद्धियों के एक आपको कॉम्प्रोमाइज़ जीवन में करवा दे। ऐसा कभी ना करिए। इन चीज़ों को आपको देखना है। हाँ, आपको ज़्यादा खर्चे नहीं करने हैं, आप ज़रूरी नहीं कि महंगे से महंगा पहनो, पर जो भी पहनो वो अच्छा पहनो। आप घर में होते हो, आप सोचते हो कि फटा है, कुछ भी है, कौन देख रहा है, पहन लो, पर ऐसा मत करिए। आप अच्छा पहनिए क्योंकि आपका शरीर है, जितना आप अच्छा पहनोगे उतना अच्छा आपका कॉन्फिडेंस बना रहेगा और उतनी ही ज़्यादा आपको लक्ष्मी माँ की कृपा प्राप्त होगी। देखो, जब गाय हमने पाली तो दूध भी हम दुएंगे और उस दूध से मिलने वाली मलाई अगर कोई और खा जाए तो जीवन आपका किसी काम का नहीं है। यानी कि आपने मेहनत करी और उस मेहनत का फ़ायदा या एंजॉयमेंट कोई और करे आपके सिवाय, तो जीवन समझ लीजिए कि निरर्थ है, कोई अर्थ नहीं है उसका। आप ही इंजॉय करो, आप ही कमाओ और आप ही वो मलाई खाओ। ऐसा जीवन बना के रखिए ताकि ऊपर वाले की कृपा आपके पास बनी रहे और पैसों से कभी भी आप दुखी या वंचित ना हो। कई लड़कों की, लड़कियों की शादी नहीं होती है, फटे हुए कपड़े पहनते हैं, ग्रेस नहीं होती है कपड़ों में, ऐसे कपड़े पहनते हैं कि जिनमें चमक नहीं है, कुछ अट्रैक्शन नहीं है, फिर वो बाद में कहते हैं हमारी शादी नहीं हो रही है। और कई लोगों की मैरिड लाइफ में दिक्कत होती है, कई लोगों को संतान की दिक्कत होती है, कई लोगों को अपने शरीर में कहीं दुर्बलता या परेशानी हो जाती है। ये सब शुक्र की मंदे की निशानियां हैं। और आपके घर में पैसा बना रहे, आपका शुक्र हमेशा के लिए अच्छा रहे, तो इन बातों को बताए हुए को अपने जीवन में फॉलो करिए और इन उपायों को ज़रूर करिए जो मैं अब आपको बताने जा रहा हूँ। तो सबसे पहला उपाय समझिए, ये मेरे हाथ में आप देख रहे हैं, इसे बोलते हैं मोजोनाइट। ये डायमंड का उपरतन है, एक तरीके से डायमंड की तरह हूबहू दिखता है, पर डायमंड जितना महंगा नहीं होता है। आप अपने जीवन साथी को और अपने पास ऐसा मोजोनाइट ज़रूर पहन के रखिए। वाइफ को आप अपने लॉकेट दे सकते हैं। आप इसी ऐसे ही जो मोजोनाइट होता है, ये लगभग 2.5 कैरेट के आसपास का मोजोनाइट है और ऐसा आप ज़रूर पहन के रखिए। तो इससे क्या होगा कि आपके शुक्र को एक बल्ब मिलेगा, आपका शुक्र कहीं नेगेटिव हो रहा है तो उससे आपके बचाव होंगे। और ये मोजोनाइट नॉर्मल ही आप पहन सकते हो, कोई देखेगा तो यही कहेगा कि आपने डायमंड पहना हुआ है। और शुक्र को और अच्छा रखने के लिए आपको एक उपाय और करना है, जो कि होता है शुक्र को मंगल की मदद पहुंचाना। अब ये मेरे हाथ में एक चांदी की गोली आप देख रहे हैं। ऐसी चांदी की गोली चार ग्राम तक की लीजिए और ऐसी चांदी की गोली को लाल रंग का नेल पेंट कर लीजिए और अपनी पॉकेट में हमेशा रखिए। इस उपाय से मंगल शुक्र को सही करता है और साथ में चंद्र की मदद जो कि चांदी है उससे भी शुक्र सही होता है। अब ये चांदी को लाल करके इंसान अपनी दुर्बलताओं को भी सही करता है। शरीर में आलस्य बहुत बना हुआ है, शरीर कहीं से एक एनर्जी रहित रहता है, आपके अंदर आलस्य बहुत ज़्यादा है, शादी की कहीं प्रॉब्लम है, मैरिड लाइफ को एंजॉय नहीं कर पा रहे हो, तब इस केस में भी चांदी की गोली आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहती है। ऐसी चांदी की गोली आप शुक्रवार के दिन लाल रंग का नेल पेंट करके किसी पॉलीथीन वगैरह पाउच वगैरह में डाल के अपने पॉकेट या अपने बैग में हमेशा रखिए। इससे शुक्र के दोष दूर होते हैं और ये काफ़ी इफ़ेक्टिव रेमेडी है, बिल्कुल सिंपल है, रखने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसके साथ साथ गाय की सेवा ज़रूरी है। गाय को आप समय समय पर सतनाजा यानी कि सात अनाज या फिर ज्वार वगैरह दे सकते हैं। ऐसा करने से शुक्र आपका पॉजिटिव रहेगा, शुक्र में आ रही खराबियां दूर होंगी। पर इसके साथ साथ हमेशा ध्यान रखिए कि अगर आपका शरीर है, इंसान हमेशा अच्छा खाता है, अच्छा पहनता है, अच्छा जीवन यापन करता है, तो आप अपने शरीर पर अच्छा पहनिए और एक अच्छा अट्रैक्टिव लुक बना के रखिए ताकि आपका शुक्र अच्छा रहे और आपके जीवन में सारी खुशियां लाता रहे। तो मिलते हैं नई जानकारी के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए अपने सुभाष भाई को आज्ञा दीजिए। नमस्कार।